दोस्तों, केंद्र सरकार के द्वारा महिलाओं के लिए कई सारी ऐसी योजना चलाती है जिसके बारे में बहुत सारे महिलाओं को पता नहीं हो पाता है। इस video को आप देखिएगा, मैं आपको पांच ऐसे योजना के बारे में बताऊंगा जिसके तहत कई सारे अलग-अलग बेनिफिट मिलते हैं। ये जो योजना है सिर्फ महिलाओं के लिए मैं बताने जा रहा हूँ और इसके लिए जो बेनिफिट मिलता है वो क्या मिलता है वो भी बताऊंगा, कैसे अप्लाई किया जाता है उसका भी तरीका बताऊंगा, क्योंकि ये योजना पूरे भारत में लागू होता है। आप किसी भी राज्य से आते हैं इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा। इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं और बताते हैं जो अभी पांच योजना महिलाओं के लिए चलाई जाती है, ये योजना कौन है, कैसे बेनिफिट लेना है और कितना लाभ आपको मिलेगा उसके बारे में भी मैं जान लेता हूँ।
इस योजना के बारे में पूरी जानकारी समझने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उससे ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है online update STM. आपके सामने online update S T M dot in का यह ऑफिशियल वेबसाइट आएगा, इसे ओपन करना है और यहाँ पर देखेंगे सरकारी योजना में मिलता है top five government scheme for women. आप इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे या यहाँ पर आर्टिकल ना मिले तो यहाँ पर आप लिखेंगे Top 5 स्कीम तो और यहाँ पर सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो ये आर्टिकल आपके सामने आएगा। इससे आप ओपन कर लेंगे, जिसमें आपको ये पांचों स्कीम के बारे में तमाम जानकारी आपको मिल जाएगी कि ये स्कीम क्या है, कैसे आपको बेनिफिट लेना है, पूरी जानकारी आप यहाँ से देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर स्कीम की बात करें तो यहाँ पर पांच स्कीम है। पहला जो स्कीम है ये पीएम विश्वकर्मा योजना है। पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत फ्री सिलाई मशीन योजना चलाई जाती है। ये महिलाओं के लिए काफ़ी कल्याणकारी है और महिलाओं के लिए ये लाभदायक भी है, क्योंकि काफ़ी सारे महिलाओं को पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत फ्री सिलाई मशीन योजना का बेनिफिट मिला है। अब इसका बेनिफिट लेने के लिए आपको यहाँ पर बताया गया पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए आपको इनके वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। आगे मैं बताऊंगा भी वेबसाइट पर कैसे जाना है, इसमें फ़ायदा क्या-क्या है समझ लीजिए। इसमें जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो आपको दो प्रकार की इसमें ट्रेनिंग है। एक शॉर्ट टर्म है, शॉर्ट टर्म करेंगे तो पाँच दिनों का होगा, एक दिन का पाँच सौ रुपया मिलेगा, मतलब पाँच दिन का होगा तो पच्चीस सौ मिलेगा। अन्यथा आप चाहे तो पंद्रह दिन का भी ट्रेनिंग ले सकते हैं, जिसमें आपको सिलाई से जुड़ा जो भी काम है वो आपको सिखाया जाता है ट्रेनिंग में और पाँच सौ रुपये पर डे के हिसाब से मिलता है। इसके बाद आपको क्या होता है कि पंद्रह हज़ार रुपये की जो बेनिफिट है आपको टूल किट के लिए दिए जाते हैं, क्योंकि आप सिलाई मशीन के लिए आवेदन किया है तो टूल किट में आपको सिलाई मशीन खरीदने के लिए पंद्रह हज़ार का बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि सिलाई मशीन चलाना सीख जाते हैं, आप चाहते हैं अपना एक कारोबार करना, तो इसके लिए सरकार आपको लोन भी देती है। एक लाख रुपए तक आपको लोन मिलेगी, वो पैसा अगर चुका देते फिर दो लाख रुपए तक आप लोन ले सकते हैं, ये इसका बेनिफिट होता है। बाकी इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहीं पर नीचे आइएगा, इंपॉर्टेंट लिंक में पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत सिलाई मशीन के लिए यहाँ पर लिंक मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी इस आर्टिकल में। और जहाँ पर आपको वीडियो भी मिल जाएगा कि फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, इस वीडियो को देखकर अप्लाई कर सकते हैं, योजना क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, तमाम जानकारी के लिए भी वीडियो मिल जाएगा। इससे देखकर आप पूरी जानकारी समझ सकते हैं। तो ये पहला स्कीम था पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत फ्री सिलाई मशीन योजना, जिसका बेनिफिट ले सकते हैं। दूसरा जो स्कीम है जो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना होता है, ये योजना जो है खासकर उन महिलाओं के लिए कल्याणकारी योजना है जो माँ बनी है। अब यहाँ पर ये होता है कि जब माताएं या बहनें जब माँ बनती है तो उन्हें पहले बच्चे पर पाँच हज़ार रुपये की जो बेनिफिट है सरकार देती है। वही जब उनको दूसरा बच्चा होता है तो उस समय सरकार छः हज़ार रुपये देती है। मतलब प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत कुल मिलाकर ग्यारह हज़ार का जो बेनिफिट है आपको मिल जाता है। बाकी इस योजना को लेकर जो भी पात्रता है उसके बारे में आपको नीचे जानकारी मिल जाएगी, आप आकर देख सकते हैं कि योजना के लिए आपकी उम्र क्या होनी चाहिए और भी जानकारी, या नीचे डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई वाले लिंक में जैसे प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का आपको जो यहाँ पर लिंक मिलता है, जिस पर जब क्लिक करेंगे तो इस योजना के बारे में तमाम जानकारी आपको मिल जाएगी। आप यहाँ से पूरी डिटेल जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और, और ऑनलाइन अप्लाई करने का भी लिंक यहाँ पर मिल जाएगा, जिस पर क्लिक कर कर प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका दूसरा स्कीम था। अब देखिए बात करते हैं तीसरा स्कीम का। तो तीसरा स्कीम जो पीएम उज्ज्वला योजना होता है, जो फ्री गैस कनेक्शन योजना होता है वो होता है। अब इसके तहत जो सरकार है वो महिलाओं को फ्री में गैस सिलेंडर, चूल्हा ये सब उपलब्ध करवाती है। इसके लिए भी आप आवेदन की दो प्रक्रिया होती है, आप चाहे तो ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए पात्रता ये है कि महिला की जो उम्र है 18 साल होनी चाहिए और उनके घर में किसी भी प्रकार की पहले से कोई कनेक्शन नहीं होनी चाहिए, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है तो यहाँ पर पी, पीएम उज्ज्वला योजना का लिंक मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे योजना के बारे में तमाम जानकारी मिल जाएगी और यहीं पर वीडियो मिल जाएगा। इस वीडियो को देखकर अप्लाई कर पाएंगे और यहाँ पर लिंक मिलेगा, डायरेक्ट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट इस वाले वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ से ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। अब अगला जो योजना है कन्या विवाह योजना है। अब ये योजना जो है अलग अलग राज्य सरकार इसका बेनिफिट देती है, तो हर राज्य में इसका अलग अलग अमाउंट होता है। जैसे बिहार में बात करें तो बिहार में पाँच हज़ार रुपया मिलता है, यूपी का अलग जो पैसा है वो अलग होता है। तो बाकी बिहार के लिए आवेदन अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। आप इस वाले लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो कन्या विवाह योजना के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर बताई गई है और यहीं पर नीचे जब आप आएंगे तो इसके लिए अप्लाई करने की भी जानकारी आपको दी गई है, क्योंकि इसके लिए आवेदन प्रक्रिया जो होता है बिहार में ऑफलाइन माध्यम से होता है, आपको ऑफलाइन ही आवेदन करने होंगे। बाकी पूरी डिटेल जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। अब जो पांचवा आपका योजना है प्रधानमंत्री जनधन योजना है। अब जनधन योजना से काफ़ी सारे लोगों को ये लगता होगा कि इस इस योजना से क्या बेनिफिट मिलता है। तो देखिए, आप जानते होंगे प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत आपको एक अकाउंट खोले जाते हैं। अब इस खाता से क्या-क्या फ़ायदा मिलता है आपको, मैं आपको बताता हूँ। यहीं पर आएंगे, प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। इस लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो उस अकाउंट के बारे में आपको बताई गई है कि इसका फ़ायदा क्या है। यहाँ पर विशेषताएं आपको बताया गया है कि ये जो खाता आपका खुलता है इसमें कोई चार्जेज आपको नहीं देने होते, जीरो मेंटेनेंस इसका होता है। और अकाउंट खोलते हैं, अगर मान लीजिए आप उसमें पैसा रखते हैं तो उस पर आपको ब्याज भी अच्छी खासी मिलती है। इसके अलावा एटीएम की सुविधा आपको मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर दो लाख रुपए का जो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस होता है वो भी कवर किया जाता है। तीस हज़ार का लाइफ इंश्योरेंस कवर किया जाता है। इसके अलावा अगर आपके खाता में पैसा नहीं हो भी रहता है, अगर आपका ट्रांजैक्शन अच्छा रहता है तो आप बैंक से दस हज़ार रुपये का ओवरड्राफ्ट भी ले सकते हैं। तो ये भी बेनिफिट जो है प्रधानमंत्री जनधन योजना का आपको दिए जाते हैं। तो ये कुछ स्कीम था जो महिलाओं के लिए खासकर काफ़ी कल्याणकारी है। अगर आप इस स्कीम का लाभ लेना चाहते हैं तो सबका लिंक मिलेगा और सबके लिए वीडियो भी हमने बनाया है, प्रॉपर वीडियो आप देख पाएंगे। उस लिंक पर क्लिक करेंगे, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको इन पांच योजनाओं के बारे में बताया जो महिलाओं के लिए चलाई जाती है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में भी हमने आपको बताया। आशा और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इसे लाइक शेयर ज़रूर करें, या आप चाहते हैं इनमें से किसी योजना के ऊपर एक डिटेल वीडियो देखना तो आप उस योजना का कमेंट बॉक्स में हमें नाम बता दीजिएगा, उसके बारे में मैं डिटेल वीडियो भी बनाकर जानकारी दे दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।